नमस्कार साथियों, आप सबका हमारे YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके सामने Surveying का Levelling का एक टॉपिक लेके आया हूँ। Surveying सब्जेक्ट में Levelling एक टॉपिक चलता है जिसका मैंने पहले भी एक वीडियो अपलोड किया है, जिसमें मैंने Levelling के कितने प्रकार की होती है उसके बारे में एक्सप्लेन किया है। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ वो है Levelling को फाइंड आउट कैसे करते हैं। जैसे किसी चीज़ का आरएल निकालना तो कैसे फाइंड आउट करते हैं, उसके दो मेथड है। एक होता है हाइट ऑफ Instrument Method और दूसरा होता है राइज एंड फॉल मेथड। तो आज अपन डिस्कस करेंगे हाइट ऑफ Instrument Method. अब हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या होती है पहले वो देखें। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या होती है कि elevation of line of collimation is known as height of instrument. यानी जैसे अपन इंस्ट्रूमेंट को फिक्स कर दिया किसी ग्राउंड के ऊपर, तो वो जो स्टेशन पॉइंट है ग्राउंड के ऊपर जहां पे अपन ने इंस्ट्रूमेंट फिक्स किया है, उस इंस्ट्रूमेंट पॉइंट से लेके और जो इंस्ट्रूमेंट जहां तक अपने लाइन ऑफ कोलिमिनेशन होती है, लाइन ऑफ कोलिमिनेशन ये भी मैं आपको समझाऊंगा पूरा। लाइन ऑफ कोलिमिनेशन का मतलब क्या होता है कि जो ऑब्जेक्ट ग्लास है और जो अपना आईपीस का सेंटर है, इसको मिलाने वाली जो लाइन है, और ये आगे जब लाइन बढ़ती है तो इसको कहते हैं line of collimation. Line of collimation जो आईपीस है वहां के जो क्रॉस एयर है उसको और ऑब्जेक्ट ग्लास के ऑप्टिकल सेंटर को ये जो मिलाई जाती है, ये लाइन जब आगे बढ़ाते हैं इसको ऑब्जेक्ट तक, ये कहलाती है लाइन ऑफ कोलिमिनेशन या लाइन ऑफ साइट। तो लाइन ऑफ कोलिमिनेशन या लाइन ऑफ साइट की ग्राउंड के पॉइंट से जो वर्टिकल डिस्टेंस है, जो एलिवेशन है, वही कहलाता है हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। तो इसको अपन कह सकते हैं height of instrument is equal to R L of benchmark plus back sight. जब हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालना होता है तो कैसे निकालते हैं, आरएल ऑफ बेंचमार्क निकाला अपन ने, बेंचमार्क आरएल अपने को पता होता है, बेंचमार्क वही होता है कि नॉन एलिवेशन का डेटम, जिसका एलिवेशन जिसका आरएल पता हो वो जो डेटम पॉइंट है वो कहलाता है बेंचमार्क। उस बेंचमार्क पे जब अपन स्टाफ रख देते हैं और इंस्ट्रूमेंट से जब अपन पहली रीडिंग पीछे की तरफ लेते हैं तो वो अपना कहलाता है बैक साइट। बैक साइट क्या कहलाती है, जो फर्स्ट रीडिंग होती है, जैसे ये इंस्ट्रूमेंट यहाँ फिक्स किया, जैसे यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ये यहाँ पे अपन ने इंस्ट्रूमेंट लगा दिया, ये मैंने इंस्ट्रूमेंट, और ये अपना कोई ये बेंचमार्क है, इसके ऊपर अपने को क्या रखना होगा, स्टाफ। जब यहाँ से फर्स्ट रीडिंग अपन पीछे की तरफ, ये हॉरिजॉन्टल एकदम हॉरिजॉन्टल होती है, ये लाइन एकदम हॉरिजॉन्टल होती है, ये जो अपनी रीडिंग आती है ये कहलाती है बैक साइट। इस रीडिंग को बोलते हैं बैक साइट। ये बेंचमार्क है अपना, इस बेंचमार्क की आरएल पता होता है वो प्लस जब ये बैक साइट जोड़ते हैं तो अपने पास ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ जाती है, इसको बोलते हैं HI, height of instrument. फिर अपने पास है मैं रिमूव कर देता हूँ मार्कर को। ये अपने बैक साइड थी। तो बैक साइड क्या थी? जो फर्स्ट रीडिंग होती है, first reading taken from any instrument station to a non elevation point is known as back sight. यानी जो डेटम या बेंचमार्क है वहाँ पे स्टाफ रख के जो अपन पहली रीडिंग लेते हैं वो कहलाती है बैक साइट। फिर है फोर साइट। फोर साइट कहती है reading of last point before shifting of the instrument. यानी एक इंस्ट्रूमेंट अपन ने रखा, उससे जो पहली रीडिंग ली वो बैक साइट, बीच में जो रीडिंग ली वो इंटरमीडिएट साइट, और जो लास्ट रीडिंग लेंगे उस इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करने से पहले, यानी उस एक पोजीशन की वो लास्ट रीडिंग होगी, उस इंस्ट्रूमेंट पोजीशन की वो लास्ट रीडिंग कहलाती है फोर साइट। और इंटरमीडिएट साइट क्या हो जाएगी? जो फर्स्ट रीडिंग और लास्ट रीडिंग के बीच में ये मध्य में ली जाती है, बीच में जितनी भी दो तीन पाँच जितनी भी रीडिंग लेंगे वो सब कहलाएगी इंटरमीडिएट साइट। पहली reading back sight, last reading fore sight, बीच में जो भी रीडिंग है वो इंटरमीडिएट साइट, किसी भी एक इंस्ट्रूमेंट पोजीशन से। अब टर्निंग पॉइंट या चेंज पॉइंट, ये वो पॉइंट होता है जहाँ पे अपन फोर साइट और बैक साइट दोनों लेते हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट, यहाँ से अपन ने बैक साइट लिया, फिर इंटरमीडिएट साइट ली, फिर लास्ट अपन ने रीडिंग ली, वो कहलाई फोर साइट। तो ये, ये जब इंस्ट्रूमेंट को यहाँ से हटाएँगे तो ये टर्निंग पॉइंट कहलाएगा, क्योंकि यहाँ से अपन ने बैक साइट भी ली थी, यहाँ से अपन ने फोर साइट भी ली है। फिर सेकंड जगह अपन ले गए, वहाँ से सबसे पहले जो फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट था, जो फर्स्ट जहाँ पे रीडिंग अपन ने लास्ट रीडिंग ली थी, इसी पॉइंट की अपने को वापस क्या करनी है, बैक साइड रीडिंग लेनी है, फर्स्ट रीडिंग लेनी है। जैसे ये कोई पॉइंट है बीच में, यहाँ से अपन ने इसकी लास्ट रीडिंग ली थी जिसको अपन फोर साइट कहेंगे, फिर अपन इंस्ट्रूमेंट को यहाँ ले जाएँगे और उसी पॉइंट की पीछे से रीडिंग लेंगे वापस, वो कहलाती है बैक साइट। ये इस इंस्ट्रूमेंट की पहली रीडिंग होगी जिसे अपन कहेंगे बैक साइट। फिर इससे इंटरमीडिएट साइट्स लेंगे, बीच में रीडिंग्स लेंगे, जो इस इंस्ट्रूमेंट पोजीशन की लास्ट रीडिंग होगी वो कहलाएगी फोर साइट। फिर जब इस, इस इंस्ट्रूमेंट को अपन शिफ्ट करेंगे तो ये फिर से कहलाएगा टर्निंग पॉइंट या चेंज पॉइंट। तो टर्निंग पॉइंट या चेंज पॉइंट वो पॉइंट होता है जहाँ पर फोर साइट व बैक साइट दोनों ली जाती है, क्योंकि नई हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालनी और इस जगह पे नई हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट अपने को निकालनी पड़ेगी। इंटरमीडिएट साइड मैंने बता दिया। अब अपन डिस्कस करेंगे रिड्यूस लेवल कैसे फाइंड आउट किया जाता है, किसी भी पॉइंट का रिड्यूस लेवल कैसे फाइंड आउट किया जाता है। तो अपना पहला मेथड है हाइट ऑफ Instrument Method. दो मेथड है, एक हाइट ऑफ Instrument Method और एक राइज एंड फॉल मेथड। तो पहला मेथड अपन डिस्कस करेंगे height of instrument method. Height of instrument में क्या होता है, अपने को हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालनी पड़ती है, और हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट अपन ने देख लिया वो क्या होती है, RL of benchmark plus back sight. Benchmark का आरएल हो गई और प्लस उसके साथ क्या हो गई, बेंच बैक साइट को जोड़ना है, तो वो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ जाएगी। अब अपने को नेक्स्ट पॉइंट का आरएल निकालना है, तो नेक्स्ट पॉइंट का आरएल कैसे आएगा, height of instrument minus staff reading at that point. जैसे सिंपल सी चीज है, मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर दूँ।
जैसे ये इस तरीके की चीज़ है, मान लो सबसे पहले अपने को क्या करना, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मैंने बता दिया पहले आपको मार्कर से कैसे बनाते हैं, फिर अपने को नेक्स्ट पॉइंट का आरएल निकालना है। तो नेक्स्ट पॉइंट का आरएल कैसे निकालेंगे, ये अपना इंस्ट्रूमेंट पोजीशन है और ये नेक्स्ट पॉइंट है। इस नेक्स्ट पॉइंट पे यहाँ पे अपने को इसका आरएल निकालना है। अपन क्या करेंगे, इससे ये रीडिंग पढ़ लेंगे, इसको कहते हैं अपने फोर साइट होगी या फिर इंटरमीडिएट साइट होगी। ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट अपने को आई हुई है, यानी अपन इस लेवल में तो अपन पहुँचे हुए हैं हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट के लेवल में। अब इससे अपने यहाँ पहुँच गए, ये सीधी लाइन है एकदम यहाँ पहुँच गए, और यहाँ की ये स्टाफ रीडिंग अपन ले चुके हैं, ये स्टाफ रीडिंग अपनी एस, ये स्टाफ रीडिंग अपन ले चुके हैं। तो इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स में से जब अपन ये स्टाफ रीडिंग माइनस कर देंगे तो अपन कहाँ आ जाएँगे, अपन इस पॉइंट पे आ जाएँगे और इस पॉइंट का आरएल अपने को निकल जाएगा। ये इस तरीके से होता है। यहाँ अपना कोई बेंचमार्क है, ये, ये जो रीडिंग्स है, ये फर्स्ट रीडिंग इस इंस्ट्रूमेंट स्टाफ स्टेशन से, ये इस बेंचमार्क के ऊपर ये जो पहली रीडिंग ली है ये बैक साइड, तो यहाँ अपने को इस बेंचमार्क का आरएल अपने को पता होता है, ये नॉन आरएल का बेंचमार्क होता है। यहाँ से अपन इसमें अगर ऐड कर दें ये वाली स्टाफ रीडिंग तो वो कहलाता है, ये वाली स्टाफ रीडिंग क्या होगी, बैक साइड। तो RL of benchmark, RL of benchmark plus back sight, ये दोनों ऐड करते ही अपने पास कहाँ आ जाएँगे, इंस्ट्रूमेंट लेवल पे आ जाएँगे। इसे अपन कहते हैं हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। इसमें से जब इसको माइनस एस वापस करेंगे तो अपन इस पॉइंट पे आ जाएँगे, यानी नेक्स्ट पॉइंट का आरएल अपने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से अपन आरएल निकाल सकते हैं। बेंचमार्क का आरएल पता होगा, वहाँ से क्या करना है, बैक साइड जोड़नी है तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से ये नेक्स्ट पॉइंट की स्टाफ रीडिंग माइनस करनी है तो नेक्स्ट पॉइंट का अपने पास आरएल निकल जाएगा। यही मैंने यहाँ पे लिखा, height of instrument equal to RL of benchmark, यानी बेंचमार्क आरएल प्लस यहाँ से ये बेंचमार्क की यहाँ पे स्टाफ रीडिंग, और ये कहलाती है बैक साइट। बेंचमार्क पे जो स्टाफ रीडिंग होती है वो हमेशा क्या कहलाती है, बैक साइट। फिर यहाँ पहुँचेंगे अपन, यहाँ से अपने को वापस क्या करनी है, माइनस, तो ये height of instrument minus staff reading at that point. और ये स्टाफ रीडिंग है वो फोर साइट भी हो सकती है और इंटरमीडिएट साइट भी हो सकती है। अगर ये लास्ट रीडिंग है तो फोर साइट, और अगर लास्ट रीडिंग नहीं है तो ये सब क्या होगी, इंटरमीडिएट साइट्स। तो ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अभी अपन इसको आगे डिस्कस करते हैं एग्जाम्पल के साथ। ये एग्जाम्पल मैंने दिया है। एग्जाम्पल में क्या दिया है कि इंस्ट्रूमेंट ए पर रखा हुआ है और ए से अपने को ये दो रीडिंग ले ली, तो दो रीडिंग है तो पहली रीडिंग बैक साइड होगी और दूसरी लास्ट रीडिंग है वो क्या होगी, फोर साइट। फिर इंस्ट्रूमेंट अपन ने रखा बी पे, यानी ये चेंज पॉइंट हो गया।
ये वाला। फिर अपन ने यहाँ से बी से ये चार रीडिंग ली है, तो फर्स्ट होगी बैक साइड, लास्ट होगी फोर साइड, और बीच वाली दो क्या हो जाएगी, इंटरमीडिएट साइड। फिर अपन ने इंस्ट्रूमेंट रखा सी पर, तो सी पर रखा, इसे रीडिंग ली, ये फर्स्ट क्या हो गई बैक साइड, लास्ट हो गई फोर साइड, और इसके बीच में ये जो दो रीडिंग है ये हो जाएगी अपनी इंटरमीडिएट साइट। तो इसको इस तरीके से एक टेबल फॉर्म में अपने को लिखना होता है। कैसे लिखेंगे, सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट्स स्टेशंस, इंस्ट्रूमेंट स्टेशन कौन कौन से हैं जहाँ पे इंस्ट्रूमेंट अपन ने रखा है, तो अपन ने तीन इंस्ट्रूमेंट स्टेशन रखे थे, इंस्ट्रूमेंट एट ए, बी और सी, तो ए, बी और सी। फिर अपना आ गया बैक साइड। बैक साइड होती है जो फर्स्ट रीडिंग्स होती है, तो बैक साइड तीन इंस्ट्रूमेंट है तो तीन बैक साइड होगी, ये तीन बैक साइड है। कौन कौन सी, पहले तीनों, ये, ये और ये, तो ये, ये और ये, ये तीनों क्या आ गई बैक साइड, ये तीनों क्या हो गई बैक साइड। इस तरीके से ये वाली, ये, ये और ये, ये तीन लास्ट क्या हो जाएगी फोर साइड, तो ये तीन लास्ट अपने पास फोर साइड है। ये 2.905 ये वाली जो थी, फिर four point, point four five ये वाली, और एक 2.66 जो सबसे लास्ट रीडिंग अपनी होगी ये 2.625। इसके बीच में सारी इंटरमीडिएट रीडिंग्स हैं। अब अपने बात आती है कि इसमें बैक साइड, इंटरमीडिएट साइड और फोर साइड ये रीडिंग्स भरेंगे कैसे। तो सबसे पहली रीडिंग वो ए इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ था, पहली रीडिंग बैक साइड में, तो ये बैक साइड में। अब यहाँ दूसरी रीडिंग है और वही लास्ट रीडिंग है, तो ये सीधी दूसरी कहाँ जाएगी, कहाँ जाएगी फोर साइड में, क्योंकि ये लास्ट रीडिंग है इसलिए फोर साइड होगी। फिर जब फोर साइड से बैक साइड लेते हैं तो क्योंकि इसी पॉइंट की रीडिंग ली जाती है, जिस पॉइंट की फोर साइड है उसी पे स्टाफ वहीं रखा जाता है, इंस्ट्रूमेंट चेंज होता है, ये इंस्ट्रूमेंट बी पे चला गया, तो इसी पॉइंट की अपने को रीडिंग लेनी है, इसीलिए इसी कॉलम, इसी रो में, इसी सेम रो में बैक साइड लिखी जाएगी। आ रही समझ में? सबसे पहले बैक साइड लिखी, फिर फोर साइड नेक्स्ट पॉइंट हो गया तो यहां लिखी, फिर इसी पॉइंट की अपने को बी से ये लिए बैक साइड, तो इसी पॉइंट में इसलिए इसी सेम रो में यहां आएगा। फिर अपने क्या है इंटरमीडिएट साइड, तो ये नेक्स्ट पॉइंट की इंटरमीडिएट साइड, फिर उससे नेक्स्ट पॉइंट की इंटरमीडिएट साइड, और ये लास्ट जो है वो फोर साइड, तो ये लास्ट फोर साइड आ गई। ये अलग अलग रो में नीचे चेंज होती गई। इसी तरीके से जब अब इंस्ट्रूमेंट सी पे आ गया तो ये जो बैक साइड है, ये बैक साइड उसी पॉइंट की है जिस पॉइंट की ये फोर साइड थी, तो सेम रो में अपन पीछे इसको लिखेंगे। ये इस तरीके से इसके लिखने का तरीका होता है फील्ड बुक में। इसके बाद इसकी इंटरमीडिएट ये, तो नेक्स्ट पॉइंट की इंटरमीडिएट, फिर इसके नीचे इंटरमीडिएट है तो इंटरमीडिएट के नीचे ही और इंटरमीडिएट लिखेंगे, ये इंटरमीडिएट के नीचे ये लिख दी, और ये लास्ट रीडिंग ये नेक्स्ट लास्ट पॉइंट की है, तो ये लास्ट रीडिंग अपने यहाँ पे 2.625 लिखेंगे। ये मैंने एक यहाँ पे लिख के काट रखा है। इस तरीके से अगर आप यहाँ लिखोगे तो गलत होगा, क्योंकि इसकी नेक्स्ट पॉइंट की रीडिंग है इसलिए यहाँ पे ये same reading fore sight back sight आएगी और कोई रीडिंग सेम नहीं आएगी। जिस फोर साइट की अपने को बैक साइड लेनी है वही बेंचमार्क वाली अलग आएगी।
अब अपने को क्या दिया हुआ है, आरएल दिया हुआ है बेंच मार्क का 100। बेंच मार्क का ये रिमार्क में मैंने लिख दिया बेंच मार्क है ये, और इसका आरएल कितना है 100। अब अपने को हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालनी, तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट के लिए अपने ऊपर फॉर्मूला लिखा है, height of instrument is equal to क्या होता है, RL of benchmark plus base sight. ये अपन ने मैंने एक आपको डायग्राम बना के भी समझाया कि किस तरीके से बेंचमार्क से बेंचमार्क में बैक साइट जोड़ेंगे तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा। तो ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट, ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट इस बेंचमार्क के आरएल में ये बैक साइड जोड़ दिया, ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ गई। अब नेक्स्ट पॉइंट का आरएल निकालना है। नेक्स्ट पॉइंट अपना ये वाली रीडिंग का है, तो ये रीडिंग का नेक्स्ट पॉइंट का आरएल जब अपने माइनस करेंगे तो अपने को क्या करना पड़ेगा, इसमें से माइनस करना पड़ेगा। तो इसमें से माइनस किया सौ पॉइंट छः आठ पाँच, इसमें से दो पॉइंट नौ जीरो पाँच, ये माइनस किया तो अपने आएगा ninety seven point seven eight zero. ये आरएल आ गया नेक्स्ट पॉइंट का। फिर अपने को क्या करना है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट फिर से निकालनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ टर्निंग पॉइंट आ गया। तो टर्निंग पॉइंट आ गया तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट फिर से निकलेगी। इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट का अपने क्या करना है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट कैसे निकालेंगे, वही बैक साइड, तो ये बैक साइड ऐड कर दो 1.80। जब इसमें 1.80 ऐड करेंगे तो ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट फिर से आ गई। अब इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से नेक्स्ट पॉइंट की रीडिंग माइनस करनी है। नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, ये वाला, तो इसकी रीडिंग माइनस करो, इसका आरएल आ जाएगा। फिर इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से ये रीडिंग माइनस करो, इसका आरएल आ गया। ठीक है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से पहले ये रीडिंग माइनस करी, इसका आरएल आ गया। इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से ये रीडिंग माइनस करी, ये आरएल आ गया। ये इंटरमीडिएट साइट्स है, इसके लिए यहाँ हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट जो बैक साइड जिससे ली है, इंस्ट्रूमेंट पोजीशन वही है, ये अपने को निकालना है। फिर इसी तरीके से इसका आरएल निकालना है, ये वाला, तो इसमें से क्या माइनस कर दो, ये वाला माइनस कर दो पॉइंट, इसमें से फोर साइड माइनस कर दो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से, तो इस पॉइंट का आरएल आ गया। अब अपने क्योंकि टर्निंग पॉइंट आ गया यहाँ पे फिर से सी, तो यहाँ पे अपने को फिर नई हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालनी पड़ेगी। वो कैसे निकलेगी, ये अपना आरएल है, इस आरएल में बैक साइड ऐड करनी है, ये रही बैक साइड। तो इस आरएल में जब ये बैक साइड अपन ऐड कर देंगे तो अपने पास ये नई हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ गई। अब अपने को नेक्स्ट पॉइंट ये वाला इसका आरएल निकालना है, तो इसमें से इसको माइनस करो, ये इसका आरएल आ गया। इस पॉइंट का आरएल निकालना है तो इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से ये रीडिंग जो है इंटरमीडिएट साइड ये माइनस करो, ये आ गया। इसका निकालना है तो इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में से ये माइनस करो, ये अपने पास आरएल आ गया। इस तरीके से अपने सभी पॉइंट्स के आरएल निकाल दिए। अब इस मेथड में अपन चेक भी लगा सकते हैं कि अपने आरएल जो आया वो सही आया है या नहीं आया। तो इस आरएल चेक लगाने के लिए अपने पास एक तो फोर साइट और बैक साइट है, तो इनका difference sum of fore sight minus sum, uh, sum of back sight minus sum of fore sight, इस तरीके से sum of F S, B S back sight minus sum of fore sight, यानी बैक साइट तीन थी, उन तीनों का सम कर लिया एल्जेब्रिक सम, इन तीनों का एल्जेब्रिक सम कर लिया, यहाँ पे जोड़ लिया तीनों को। अब बैक साइड में से फोर साइट माइनस कर दो, ये back sight minus fore sight, इसी तरीके से यहाँ last R L minus first R L ये आना चाहिए।
तो लास्ट आर एल ये था माइनस फ़र्स्ट आर एल ये था तो minus zero point nine five minus zero point nine five. तो इसको अपन back sight minus fore sight, last R L minus first R L, इसमें से बैक साइट में से फोर साइट और लास्ट में से फर्स्ट, या ऐसे भी कर सकते हैं fore sight minus back sight is equal to first R L minus last R L. तो ये ध्यान रखना है, back sight minus fore sight का सम दोनों का is equal to last R L minus first R L. ये अगर बराबर है तो अपन कहेंगे कि अपन ने जो आर एल निकाले हैं वो करेक्ट है। सेकेंड मेथड अपना राइज एंड फॉल मेथड है, ये अपन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आज अपन ने क्या डिस्कस किया, Height of Instrument Method से किन्हीं भी पॉइंट का आरएल कैसे ज्ञात कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको पूरा देखने के लिए। अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिए, उनको भी कहिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे जैसे मैं वीडियो अपलोड करता जाऊं किसी भी सब्जेक्ट का, Surveying के अलावा भी कोई सब्जेक्ट का वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास तुरंत उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। Thank you very much.